खबर sultanpur से है, जहां दोस्तपुर में रविवार को तब कोहराम मच गया जब यहां दो सगे भाइयों की तालाब में डूबने से मौत हो गई है। सूचना पर आसपास के लोग पहुंचे और दोनों को बाहर निकलवाया। वह डॉक्टर के यहां पहुंचाया, जहां डॉक्टर ने दोनों को मृत घोषित कर दिया। बताते चले कि प्राप्त जानकारी के अनुसार घटना दोस्तपुर थाना क्षेत्र के ग्राम सिदिलपुर गांव की है, जहां गांव निवासी सदाराम निषाद के दो पुत्र आदर्श तेरह वर्ष व आदित्य आठ वर्ष रविवार को गांव के बाहर मनरेगा से खोदे गए तालाब में दोपहर को नहाने गए थे। बताया जा रहा है कि साथ में गांव के कुछ और बच्चे भी तालाब पर पहुंचे थे। स्थानीय लोगों के अनुसार आदित्य पानी में डूबने लगा तो बड़ा भाई आदर्श उसे बचाने के लिए तालाब में कूद पड़ा और वह भी छोटे भाई के साथ डूब गया। तो वहीं साथी बच्चों ने चिल्लाना शुरू किया और घर पर जाकर बताया। तब लोग दौड़कर मौके पर पहुंचे और पानी से दोनों को निकालकर मुडीला बाजार में डॉक्टर के पास ले गए, जहां डॉक्टर ने दोनों को मृतक घोषित कर दिया। मौत की खबर से गांव व परिवार में कोहराम मच गया है। बता दें कि आदर्श कक्षा पांच व आदित्य कक्षा तीन में पढ़ता था। सादाराम निषाद व पत्नी पूनम का रो रो कर बुरा हाल है। सादाराम का दो वर्ष का आर्यन एक पुत्र और है। परिजन पुलिस को बिना सूचना दिए दोनों को दफनाने ले गए हैं। देखे sultanpur से संतोष पांडे की रिपोर्ट।